Hello everyone, this is Sakshi Rajput and welcome to Udit Pharmacy. और आज के इस वीडियो में हम मेनली स्टार्ट करने वाले हैं, जैसे कि हमने सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं हम Social Pharmacy की। तो इसमें आज हम सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ क्या होती है और सबसे बड़ा जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज है कि हेल्थ क्या होती है वो तो हम जान ही लेंगे, साथ ही साथ इसमें कि हेल्थ के टाइप्स कितने होते हैं तो वो भी जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हेल्थ के टाइप्स कितने होते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमें Social Pharmacy में हेल्थ और दूसरा type of health के बारे में डिस्कस करना है। तो सबसे पहले देखते हैं हम डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या होती है हेल्थ की। Health refers to the physical, mental and emotional state with the absence of illness or any medically measured risk factor. इसका मतलब क्या होता है? देखिए हेल्थ क्या होती है, हेल्थ वो होती है जब आप फिजिकली फिट हैं, मेंटली फिट हैं, स्पिरिचुअली फिट हैं और सोशली फिट हैं और आपके बॉडी के अंदर कोई भी बीमारी नहीं है, तो वो कंडीशन कहलाती है आपकी क्या, हेल्थ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक फिर से पॉइंट दिया है एब्सेंस ऑफ इलनेस, आपके बॉडी के अंदर कोई भी बीमारी नहीं है वो कंडीशन, और जब आप फिजिकली, मेंटली, इमोशनली या फिर सोशली पूरी तरीके से फिट है वो कंडीशन आपकी क्या कहलाती है, हेल्थ कहलाती है। अब आ जाते हैं यहाँ पे और any medically measured risk factor. देखिए कोई भी ऐसा रिस्क फैक्टर जो कि मेडिकली मेजर किया जाए, जैसे कोई भी ऐसा रिस्क फैक्टर हो सकता है कि इसके कारण ये बीमारी हो सकती है, कोई भी आपकी बॉडी के अंदर की अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, जैसे मान सकते हैं कि पेट में कोई दर्द हो रहा है, आपको पेट में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा है, तो वो क्या है आपका ये आइडिया लगाया जा सकता है कि ये इसके कारण हो सकता है या उसके कारण हो सकता है। तो ऐसा कोई भी मेडिकली रिस्क फैक्टर देखने को ना मिले तो आप क्या है पूरी तरीके से फिट हैं, वो आपकी क्या कहलाती है, हेल्थ कहलाती है। अब अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे दूसरा सेकंड जो हमारा है टाइप्स ऑफ हेल्थ। अब देखिए कितने टाइप होते हैं हेल्थ के। फर्स्ट होता है physical health, ठीक है, physical health, second mental health, third social health और फोर्थ आपका spritiual health. मेनली ये चार टाइप होते हैं हेल्थ के, बाकी एनवायरमेंटल हेल्थ या फिर और भी टाइप हो सकते हैं हेल्थ के, लेकिन जो मेन चार टाइप होते हैं वो यही होते हैं। जैसे कि आपका, जैसे मैंने बताया physical health हो गया, mental health हो गया, social health हो गया, spritiual health हो गया। अब इन चारों टाइप को कि इन चारों में क्या डिफरेंस है वो आपको अभी आगे एक एक करके हम देखते हैं। तो इसमें सबसे पहले दिया हुआ है physical health. So what is physical health? Physical health क्या होती है? physical health से आ, मतलब है जैसे कि यहाँ पे आपका दिया हुआ है physical health, it means the condition of physical body and how suitable It is to function considering it all parts with the flexibility. It is affected by sufficient intake of nutrition, physical activity, rest and environment zone. अब देखिए हम बात कर लेते हैं physical health की। मैं आपको नॉर्मली समझा देती हूँ पहले कि physical health आखिरकार क्या होती है। तो physical health का मतलब होता है जैसे कि आप कभी भी आ, कोई ऐसा पर्सन है या फिर आप भी हैं, आपकी आ, जो तबीयत है वो सही नहीं है, ठीक है, एक एग्जांपल ले लेते हैं, आपको कोई भी बीमारी हुई है, आप अच्छा फील नहीं कर पा रहे, तो आप जब अपने फ्रेंड सर्कल में जाते हैं या कहीं भी जाते हैं तो आपको देख के जो सामने आपका फ्रेंड है या फिर कोई भी है वो पहचान लेता है कि आज आपको कोई प्रॉब्लम है। क्यों? उसने ये तो नहीं देखा कि आपको क्या प्रॉब्लम है या फिर आपने उसे बताया नहीं है, लेकिन कैसे पहचान लेता है? क्योंकि आप फिजिकली फिट नहीं उसे दिखाई दे रहे हो। जैसे कि आपकी जो हेयर्स हैं उनसे भी पता चल जाता है, आई आई कॉन्टेक्ट से पता चल जाता है, आपके फेस एक्सप्रेशन से पता चल जाता है। तो ये किस में आ जाती है? ये हेल्थ आ जाती है physical health, इसे बोलते हैं physical health. अब देखिए डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देख लेते हैं। It means the condition of physical body, मतलब आपकी बॉडी जो है वो फिजिकली किस तरीके से वर्क कर रही है। जब आप नॉर्मल रहते हैं तो आपकी बॉडी किस तरीके से वर्क करती है। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, आप सैड हैं और दूसरा आप क्या है, मतलब बहुत ज्यादा हैप्पी हैं। तो जब आप सैड होते हैं तो आपकी बॉडी, आपका चेहरा बता देता है कि आप सैड हैं, और दूसरा जब आप हैप्पी होते हैं तो भी आपकी बॉडी और आपका चेहरा, आपका फेस एक्सप्रेशन बता देते हैं कि आप हैप्पी हैं। तो वो कैसे पता चलता है? फिजिकली आपको देख के वो आइडिया लगा लिया जाता है, यही कहलाई जाती है आपकी physical health. And how suitable it is to function considering all part with flexibility. Means क्या होता है, जब आप फिजिकली फिट होते हैं तो आपके जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो भी कैसे रहते हैं, फ्लेक्सिबल रहते हैं, ठीक है, फटाफट काम भी करते हैं, सारी चीजें करने का मन भी करता है। लेकिन फिजिकली फिट नहीं है तो मतलब कुछ भी अच्छा नहीं लगता है और कुछ भी करने का मन भी नहीं करता है। It is affected by sufficient intake, intake of nutrition. ऐसा भी हो सकता है कि जो physical health है आपकी वो किसके कारण अफेक्ट होती है, मीन्स न्यूट्रिशन के कारण। आप अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं ले रहे हैं, फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे, जैसे कि एक्सरसाइज वगैरह आप नहीं कर रहे हैं, अच्छे से आप रेस्ट नहीं कर रहे हैं, टाइम से सो नहीं रहे हैं, टाइम से जग नहीं रहे हैं। उसके बाद एन एनवायरमेंट जोन, आप किस तरीके के एनवायरमेंट में रह रहे हैं। अगर एनवायरमेंट बहुत ज्यादा पॉल्यूटेड है तो मीन्स आप फिजिकली कब तक फिट रह पाएंगे, ज्यादा टाइम तक फिट नहीं रह पाएंगे। उसके बाद है where the person is residing और at the place, it encourages us to take proper care of the body in terms of strength and endurance. देखिए अब क्या होता है, जब आपकी बॉडी फिजिकली अगर फिट है तो वो किस क्या, कैसी लगती है, मतलब ऐसा लगता है कि आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ, आप बहुत ज्यादा एक्टिव फील करते हैं, ठीक है। उसके बाद है वन शुड इनटेक न्यूट्रिशन। और जब आप क्या कर लेते हैं, अगर आप न्यूट्रिशन ले रहे हैं, अच्छे से न्यूट्रिशन आपने लिया, आप बैलेंस डाइट, अच्छे से बैलेंस डाइट भी ले रहे हैं and plenty of water to help achieve the body physical fitness. Means क्या होता है, अगर आप देखिए दो चीजों में यहाँ पे डिफरेंस बताया, अगर आप अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं ले रहे हैं तो आप फिजिकली फिट नहीं लगेंगे। अगर आप अच्छे से न्यूट्रिशन ले रहे हैं और अच्छा पानी पी रहे हैं, ठीक है, इसमें आपका पानी भी आ जाता है, स्वच्छ पानी अगर आप पी रहे हैं तो वो भी आपकी बॉडी को फिजिकली फिट रखने में हेल्प करता है, ठीक है। तो physical health होप सो आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आपकी mental health. देखिए mental health क्या होती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि mental health होती है आपकी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। mental health की अगर मैं बात करूं, the psychological state should be maintained at an appropriate level of emotional adjustment and the behavior being shown. Good mental health does not mean free of illness. It indicates how the stress and relationship are managed, which could be done by instilling a sense of confidence, optimism, acknowledgement of being oneself, performing yoga and exercise. अब देखिए इसमें mental health क्या होती है, मैं आपको ये भी नॉर्मली समझा देती हूँ कि mental health क्या होती है। physical health मैंने आपको बता दी, अब आ जाते हैं mental health पे। तो एक एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए मैंने लिया है कोविड का, ठीक है। कोविड नाइनटीन आपको पता है जो सेकंड वेव आई थी कोविड की, तो उसमें जो पर्सन्स थे वो ज्यादा ऐसा नहीं है कि कोविड के कारण ही वो उनकी डेथ हो रही थी। जिन्हें कोविड हुआ अगर वो रिकवरी कर पा रहे थे क्योंकि वो मेंटली फिट थे, अगर मेंटली फिट नहीं थे तो क्या हो जा रहा था, उनकी डेथ हो जा रही थी, कि डर के कारण हो जा रही थी, क्योंकि वो अपने दिमाग पे संतुलन नहीं कर पा रहे थे। ये एक एग्जाम्पल हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो एग्जाम्पल लिया है, देखिए मेंटली फिट होने का मतलब क्या है कि आप किसी भी, कोई भी कितनी भी स्ट्रेस की कंडीशन हो आप उसे इजीली ले रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि कोविड की सेकंड वेव आई थी या कोविड के कारण जो लॉकडाउन हो जाता है, ठीक है, घर में आप लोग बंद रहते हैं, इनकम सोर्स बंद हो जाता है, तो उसके कारण क्या हो जाती है, मेंटली आप डिप्रेस हो जाते हैं, तो वो आपकी क्या होती है, mental health. और जो लोग उस सिचुएशन को कंट्रोल कर लेते हैं, हैंडओवर कर लेते हैं, तो वो उसकी क्या होती है, mental health होती है। लेकिन जो रिकवर नहीं कर पाते हैं उस सिचुएशन से और डिप्रेस्ड हो जाते हैं, तो वो भी उसकी क्या होती है, mental health होती है, जिसे वो कवर नहीं कर पाता है। तो मेंटली आपको समझ में होप सो आ गया होगा इस एग्जाम्पल से। जैसे कि आइसोलेशन, किसी को आइसोलेट कर दिया है तो वो मेंटली परेशान हो जाएगा, डिप्रेस हो जाएगा। और अगर वो कॉन्फिडेंट रहेगा, मतलब दिमाग से ही बीमारी होती है, मेन चीज यही है। हाँ, बॉडी में इलनेस होती है, वो किसी के कारण भी हो सकती है, किसी के कारण भी बीमारी हो सकती है, बैक्टीरिया वायरस के कारण हो सकती है, न्यूट्रिशन की कमी के कारण हो सकती है। लेकिन सबसे ज्यादा जो इफेक्ट करता है वो आपका करता है माइंडसेट, ठीक है। उसके बाद जैसे कि यहाँ पे क्वारंटीन कर दिया गया, लॉकडाउन के कारण लोग बाग बहुत ज्यादा मेंटली डिप्रेस हो गए। कोविड नाइनटीन इसका बहुत बड़ा कारण था कि जिसके कारण बहुत सारे लोग मेंटली डिप्रेस हो गए। तो ये क्या कहलाती है, mental health कहलाती है, ठीक है। जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग, आपको उससे बात नहीं करनी है, आपसे कोई बात नहीं कर रहा, अगर पता चला है आप बाहर से आए हैं तो आपसे कोई बात नहीं कर रहा, तो उस टाइम में क्या हो गए थे लोग बाग मेंटली डिप्रेस हो गए थे। तो ये क्या कहलाता है आपका mental health कहलाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया है the psychological state should be maintained at an appropriate level of emotional adjustment. इसमें आप इमोशनल एडजस्टमेंट भी बोल सकते हैं कि मेंटली प्रिपेयर। जैसे कि घर का ही एग्जांपल ले लेते हैं, आ, घर में भी क्या होती है, अगर दो पर्सन है और दो पर्सन में हस्बैंड वाइफ ही है और उनके बीच में कुछ मतलब जैसे कि क्या होता है कि आ, घर में नहीं बन रही है, इस टाइप की कोई सिचुएशन होती है, तो क्या हो जाता है, पर्सन मेंटली डिप्रेस भी हो जाते हैं। लेकिन उनके ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पे एक मेन चीज है, यहाँ पे देखिए कितना ये पॉइंट जो दिया है, health does not mean free of illness, ठीक है। Good mental health does not mean free of illness. Good mental health का मतलब ये नहीं है कि आपकी बॉडी जो है उसके अंदर कोई भी जो बीमारियां हैं, does not mean free of illness. इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरी तरीके से बीमारी से रहित हैं। mental health का मतलब ये नहीं है। अगर आपको कोई बीमारी भी नहीं है लेकिन आप मेंटली परेशान हैं, मतलब आपके माइंड में कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि कोई परेशानी है, डिप्रेशन वगैरह है, उसके कारण भी क्या हो सकता है, mental health उससे आपकी जानी जाती है। होप सो आपका mental health भी क्लियर हो गया होगा। अब अगर मैं बात करूं नेक्स्ट है social health. अब social health क्या होती है, social health का भी मैं आपको एग्जांपल देती हूं इस फोटोग्राफ के थ्रू। पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। It is a state of being friendly, interactive with others and pursuing different situations with calmness and happiness, strong social relationship, foster communi-, uh, communities at all levels. अब इसमें मैं आपको एक बेस्ट एग्जांपल देती हूँ social health का, तो उससे आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल क्या है, यहाँ पे आप ये एक फोटोग्राफ देख रहे हैं, क्या ये किसी कंपनी के एम्प्लॉय हो सकते हैं, राइट, किसी कंपनी के ये एम्प्लॉय हो सकते हैं। हाँ, यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेते हैं स्टूडेंट्स का, ठीक है। आप हैं, आप भी एक स्टूडेंट हैं और अगर आ, आप कहीं गांव से हैं और कहीं बाहर जाते हैं क्या स्टडी करने के लिए, ठीक है, तो सोशली आपको सोसाइटी के साथ मिलना पड़ेगा। मीन्स आपके कॉलेज में ऐसे लोग भी होंगे जो कि शहर से होंगे, ऐसे स्टूडेंट भी होंगे, लेकिन आपने भी एडमिशन D.Pharm में लिया है, ठीक है, और जो वो सिटी का बंदा है, जो स्टूडेंट है, उसने भी एडमिशन D.Pharm में लिया है, मतलब वहां आप क्या है, सेम है, क्लास में आप दोनों सेम है। लेकिन क्या होता है, कुछ स्टूडेंट्स तो इस चीज को समझ जाते हैं कि हाँ हम दोनों सेम है, लेकिन कुछ स्टूडेंट कंपेयर करना शुरू कर देते हैं, खुद को क्या कम समझना शुरू कर देते हैं। तो सोशली उनके ऊपर क्या पड़ता है, इफेक्ट पड़ता है, मतलब वो सोसाइटी के साथ क्या नहीं कर पाते, कोरिलेट नहीं कर पाते। तो यह क्या, ये क्या कहलाती है, social health कहलाती है। अब अगर डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देखें, it is a state of being friendly and interactive with others, कि हम किस तरीके से दूसरे बंदों के साथ फ्रेंडली हो रहे हैं और इंटरेक्ट कर रहे हैं, मतलब हम दूसरों के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं। एग्जाम्पल ये भी हो सकता है कि हम शहर से हैं, ठीक है, हम बड़ी सिटी से हैं, लेकिन हमारी जॉब जो गवर्नमेंट जॉब लगी वो एक छोटे से गांव में, एक छोटे से विलेज में जाके लगी, वहां पे हमारा ट्रांसफर हो गया। तो वहां आप सोसाइटी के साथ कैसे मैनेज कर पाएंगे, कैसे आपको मैनेज करना है, आप सोशली फिट हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, तो वो कहलाती है आपकी social health, जो कि किसके साथ, मतलब आपके कैसे सोशल रिलेशनशिप हैं वहां सोसाइटी के साथ, तो ये कहलाती है आपकी social health. अब अगर मैं बात करूं नेक्स्ट है spritiual health, ये लास्ट है आपकी हेल्थ के टाइप में spritiual health, ये भी इंपॉर्टेंट है। spritiual health का मतलब क्या होता है, देखिए, it set the aim and purpose of life in understanding belief, moral and ethics. According to the National Wellness Institute, one should respect, tolerate others' opinion and live with value that remain with oneself while being true to yourself. अब देखिए क्या होता है, सो spritiual health, स्पिरिचुअल का मतलब होता है अंतरात्मा, मतलब आपकी अंतरात्मा से जो हेल्थ होती है वो कहलाती है spritiual health. इसमें भी मैं एक एग्जांपल दूंगी आपको इंपॉर्टेंट, और उससे आपका क्लियर हो जाएगा कि spritiual health क्या होती है। माइंड, आपका दिमाग, बॉडी और सोल, सोल मतलब आत्मा, ये तीनों एक साथ मिलके अगर हम बात करें काम करती है तो वो आपकी कौन सी हेल्थ कहलाती है, spritiual health कहलाती है। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, उम, आ, क्या हुआ, कोई पर्सन अगर बीमार है, ठीक है, पर्सन बीमार है, उसे, अ, ब-, सर में दर्द हो रहा है, ठीक है, पेन हो रहा है, और क्या किया जाता है, क-, ज्यादातर ये ओल्ड एज में होता है और ज्यादातर spritiual health जो काम करती है ज्यादातर ओल्ड एज में और, अ, बच्चों में, ठीक है, चिल्ड्रंस में, लेकिन हर एज में ये करती है, हर एज ग्रुप में करती है, लेकिन ज्यादातर जो देखा जाता है, माना जाता है, वो बच्चों में, चिल्ड्रंस में और ओल्ड, अ, पर्सन जो होते हैं उनमें काम करती है। कैसे? अब देखिए spritiual health का मतलब क्या होता है, आपकी म-, अंतरात्मा से जो हेल्थ है। ज-, तो जैसे मैं बता रही थी किसी को अगर सर में पेन है तो, लेकिन हमारे पास क्या है, पेन किलर नहीं है, हम उसे कोई भी अगर, अ, स्वीट, अ, हम उसे टैबलेट दे देते हैं, कोई भी अदर टैबलेट दे देते हैं, तो थोड़ी देर बाद हम क्या देखते हैं कि वो पर्सन क्या हो गया है, सही हो गया है। क-, कई बार ऐसा देखने को मिलता है जो ओल्ड पर्सन होते हैं, जैसे वो किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, ठीक है, तो मेडिकेशन अगर वो डॉक्टर है, उनके जानने वाला है, फैमिली डॉक्टर जैसे कि होता है, कई केसेस मैंने ऐसे देखे हैं, तो वो उनके पास जा रहा है, ठीक है, डॉक्टर के पास जा रहा है, अगर वो दवाई दे दे रहा है, चाहे वो कोई भी दवाई दे दे रहा है, तो वो सही हो जा रहा है पर्सन। लेकिन अगर वही मेडिकेशन कोई और डॉक्टर के पास उन्हें ले जाते हैं, कोई और डॉक्टर दे रहा है, तो वो सही नहीं हो पाते हैं। तो जब तक वो पर्सन नहीं देगा, वो वाला डॉक्टर उन्हें मेडिकेशन नहीं देगा, तब तक वो सही फील नहीं करेंगे। तो ये क्या होती है, अंतर आत्मा, मतलब मन से जो हमारी हेल्थ होती है वो कहलाती है आपकी spritiual health. रिलीजियस फेथ, इसमें रिलीजियस फेथ भी आते हैं, जैसे कि कोई भगवान को मानता है, कोई अल्लाह को मानता है, क्रिश्चियन दूसरे गॉड को मानते हैं, ईसाई धर्म दूसरे गॉड को मानता है। तो इस तरीके से क्या होता है, इसमें रिलीजियस फेथ भी आ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, अंतरात्मा से जो हम ये हेल्थ होती है ये अंतरात्मा से होती है। And the inner calm to survive and thrive in every situation of predicament should remain consistent. मतलब इसमें क्या होता है कि प्रेडिकामेंट मतलब कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी स्थिति हो, उसे किससे, जैसे कि आप कोई भी स्थिति है वहां पे ये लग रहा है, कहीं भी आप बाहर हैं और वहां पे ट्रेन में हैं आप, ठीक है, और वहां पे मेडिकेशन, आपको कोई भी बीमारी हो गई, पेट में दर्द है, सर में दर्द है, लेकिन दवाई नहीं मिल पा रही है, तो उससे उस टाइम क्या काम करती है, spritiual health काम करती है कि ठीक है थोड़ी देर में सही हो जाएगा। जिस भी रिलीजियस के आप हैं, गॉड में फेथ करते हैं, तो आप वो क्या करेंगे कि हाँ मैं सही हो जाऊं, और इस तरीके से कुछ टाइम बाद आराम भी लग जाता है, मोस्टली सही भी हो जाते हैं। लेकिन अगर वो पूरी तरीके से ये सोचे कि हाँ अब तो कुछ कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो इसी तरीके से मुझे सही होना है, तो वो हो भी जाते हैं। तो ये क्या कहलाती है, spritiual health कहलाती है। For instance one should medicate, spend their time in nature, walk and cycle for a particular period. अब देखिए क्या होता है, सोल मतलब अंतरात्मा से ये हेल्थ होती है, तो मतलब आपको आपकी आत्मा को शुद्ध रखने के लिए, अच्छा रखने के लिए आपको कुछ टाइम स्पेंड करना चाहिए नेचर के साथ, मतलब अच्छी सुबह उठें, हरी घास पे चले, इस तरीके से वॉक वॉक करना बहुत जरूरी होता है। और कुछ टाइम क्या करें, आप साइकिलिंग भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप spritiual health जो है आपकी वो फिट एंड फाइन रहेगी। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद thank you so much guys. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप ज़्यादा जानकारी के लिए और Social Pharmacy के कंप्लीट लेक्चर्स या फिर किसी भी सब्जेक्ट के D.Pharm 1st year या सेकेंड ईयर के लेक्चर्स के लिए आप Udit Pharmacy app, Udit pharmacy classes app जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ है, वहां से आप हमसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। Thank you so much.